आज में आप लोग के लेके आई हूँ एक ऐसा वीडियो जो कि बोहती आसान है इन चुटियों में आप बैठते हैं बच्चे भी बैठके इनको कर सकते हैं और यह में लेके आई हूँ देखे मैंने यह मेरा मुबाइल बैग है जिसके उपर मैंने यह बनाया हुआ है यह और एक घर में फालतु पड़ी हुई बोटल को भी मैंने इससे बनाया हुआ है तो यह इसका नाम है ट्रांसफर मीशीट यह कैसे होती है क्या बनाते हैं इसको कैसे करते हैं तो सब इस वीडियो में है तो पीस पूरा वीडियो जरूर देखेगा और हाँ यह मैं बहुत दि चलते हैं वीडियो की शुरुबात करते हैं चलिए वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं यह देखें यह ट्रांसफर मीशीट से इसका इंट्रेक्शन वीडियो मैंने डाल रखाया है मैंने जो ट्रे बनाई हुई थी उसमें से मैंने एक ट्रांसफर मीशीट से बनाई थी आ जाम आपको नहीं लगता है और बिना जंजट के चीजें भी खुबसूरत हो जाएंगी सबसे पहले देखे यह बॉटल है मैं आइस बॉटल को देखे यह बेरी प्लेन बॉटल है इस पे मैं आपको बना के दिखाऊंगी तो क्या करते हैं मैं कुछ इसमें से लेती हूं और करके आपको दिखाती हूं कि यह कैसे बनेगा चीक है अब इसमें बॉटल में बनाने के लिए सबसे पहले मैं सोची हूं यह वाला लेती हूं एक टीस और एक पीस मैं इसमें से लूगी और यह वाली चांसफर मी शीट जो पूरी है इसको मैं पेंटिंग बना के आपको दि निकलने के लिए हमने एक खोला और अंदर से पूरी जह है शीट देखें ऐसे करके निकल आदिये जिसमें से मैंने एक यह लिया इसको मैंने हटाया और इससे भी मैंने एक लिया अब हमें चांसे अब हमें क्या करना है जैसे इस बॉटल में हमें ये पीस काट के लगा रहा है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे इसको हम कट करके सीजर से अलग कर लेंगे ये देखें एक रफली कट करेंगे जादा आपको शाप कटिंग नहीं करनी है रफली कटिंग करेंगे और ये ऐसी शीट है कि आप जिस चीज को चाहे उस चीज को आप डेकोर करके आप बना सकते हैं वैसे चाहे आप इसको कलर भी कर सकते हैं बॉटल को पर मैं मुझे ट्रांस्पारेंट रखना है अंदर लाइट रखनी है इसलिए मैं इसको ट्रांस्पारेंट ही रख रही हूँ अगर आप कंबन करें तो आप बॉटल को वाइट कलर से या वाइट चॉप पेल से आप कलर और इसमें से मैं यह वाली एक कड़ी ले रहे हूँ अब देखे अब देखे सबसे पहले बीचो बीच में इसके उपर एक ट्रांस्पारेंट पेपर होगा यहां से पेस्ट किया अब पानी लेना है पानी के साथ यह देखे मैं इस पाइंच भी गुए इसपानी को तो यहां पानी के साथ और देखे इस पे मुझे अच्छे से प्रेस करना है ताफ ही अच्छे से इसमें पानी लगना चाहिए बहुत ज्यादा भी नहीं और बहुत कम भी नहीं इतना लगना चाहिए कि इसका जो इंप्रेशन है वो बॉटल पे आ जाए बढ एंप्रेस लेक्ष अच्छे रॉटल झाला हुत कर ज्शत कर दो ढुल डीखे आप देखते हुं इसमें निकलता wonder डीए और यह दिखे कितने आराम से यह देखे पूरा अंप्रेशिन यह देखे इस बाटल पे यह पूरा इंप्रेशन इसमें बाया। अब हमने क्या करना है एक सील यह जूला था तो इसको जो हैं हम ऐसे लगाएंगे यहां पर पहले इसका हम यह देखे हम ने इस पर पॉलिफिन इसकी निकाल दी एंड यह देखे इस वैंड एंड यह देखे इसको थोड़ा सा अच्छे से प्रेस करते जाएंगे यह अपने आप आपको पता चल जाएगा कि अब हमें इसका पीछे का पेपर लेना है कि नहीं लेना है जब आप इसको स्पॉंच से करेंगे तो यह आटमाटिक पता चल जाएगा आपको और मैं देखती हूं यह दिखे यह देखे तो यह देखे आपकी यह बॉटल रडी हो गई है अब देखे इसको हम सबसे पहले सूखने रहेंगे अच्छे से हम इसको सूखने रहेंगे आप अप सिस्क्राइब चिज भी बना सकते हैं चाहे आप इसको बेज दे के आप बनाइए उसके बाद देखे हमें क्या करना है हम इसमें क्या करेंगे यह का मारा जो है मौट पॉच ग्लू है डेकोपाँज वाला हम इसके जो है यह हमने इसके डाला और हमने इसके उपर अप्लाई कर दिया, देखें, इसको मच्छे से सूखने देंगे, उसके बाद ये आपका सिक्योर हो जाएगा पानी से भी, ये देखें, ओके, ये देखें, अब इसको सूखने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ, ये कैसा लगेगा, चीक है? सेकंड देखें, ये मेरे पास जूपता पर्स है, क्वाइन बैग है, आप मोबाइल रख सकते हैं, मोबाइल बैग है, इसको देखें, इसके उपर ये खाली लग रहा है, इसके उपर भी मैं लगाती हूँ, ये देखें, ये मेरे यूज है, और ये मैं लिया, सबसे पहले मैं तो मैं ये वाला पोशेन इसमें से लेने जा रही हूं। ये वाला ने देते हैं। ये वाला लेकर सबसे पहले हम इसको अलग से लगा लेते हैं, जिकाल देता है। सबसे पहले हमने क्या गड़ना है उपर से यह हमने हंटाया इसके बाद इसको भी पीश में रखा और स्पॉन से इसके पर अपने वाटर प्रेस करना स्टार्ट गड़ना है अब देखते हैं निकलता है कि नहीं निकलता है कि इसको पानी ही और जरूरत है दिखते हैं अभी और जरूरत है और देखे यह दिखे और यह इसके बन के रड़ी हो गया है अब इसको हम पानी इसको सूखने देंगे इसके बाद हम इस पर जो है मॉट पेज ब्लू जो है हम उससे लगाएं गे और फिर देखेगा इसको यह उपर के आटमाटिक आजाएगा तो second मैंने ये बनाया और third मैं आप लोगों के लिए बनाने जा रही है मेरा mobile cover है इस पे देखें मैं क्या लगाती हूँ ये मेरे पास बचा हुआ था तो ये देखें अभी तो मैं आपको ये पहला बता रही हूँ कि हम use कैसे करेंगे फिर इसके बार मैं आपको बताऊंगी कि हम कैसे कैसे इसको और use कर सकते हैं किस किस technique से और हम use कर सकते हैं ये बहुत simple तरीका है ये basic तरीका है आपको use करके दिखाने का कि आप इसको कैसे बरा सकते हैं सबसे पहले मैंने हमेशा की तरह ये दिखें ये मैंने निकाला इसके बाद यह है मैंने इसको इसको यहाँ पर प्रेस कर दिया और ये देखें तीनों चीजे इस तरह से हमारी ready हो गई इसको मैं इसमें मैंने light लगाई मैं on करके दिखाती हूँ ये देखें ये impression आपको साफ नजर आ रहा होगा ये देखें और ये देखें मुबाइल का आप ऐसे कोई भी मुबाइल कवर आप बना सकते हैं और ये बहुत ही जादा अब बनाने के लिए बहुत ही आसान है उनको भी ये बनाने के लिए बहुत ही आसान है आगे मैं बताऊंगी किसको हम कलर के साथ कैसे यूज कर सकते हैं इन चीजों को और इसकी में आपको पेंटिंग बना के दिखाऊंगी कि इसको अगर हमें पेंट करना नहीं आता है कुछ भी नहीं आता तो हम इसकी पेंटिंग बना के हम कैसे लगा सकते हैं इन चीजों पे भी मैं आपको बताना सिखाऊ तो I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा है तो प्लीज एक मेरे वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और हो सके तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ तिल देल नम रता को बाबाई